नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल Biography in Hindi में। आज हम बात करेंगे भारतीय भौतिक शास्त्री सर C.V. Raman जी की, जिन्हें 1950 में प्रकाश के प्रकीर्णन पर उत्कृष्ट कार्य करने के लिए भौतिकी का प्रतिष्ठित नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ है। तो जानते हैं उनके जीवन और उनकी उपलब्धियों के बारे में, लेकिन उससे पहले यदि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो उसे सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। C.V. Raman जी का पूरा नाम चन्द्रशेखर वेंकटरमन था। इनका जन्म 7 नवंबर 1888 को तमिलनाडु के तिरुचिरापल्ली में हुआ था। इनके पिता का नाम चंद्रशेखर अय्यर था और ये एसपीजी कॉलेज में भौतिकी के प्राध्यापक थे। इनकी माता का नाम पार्वती अम्मा था, जो एक सुसंस्कृत महिला थी। अठारह सौ बानवे में जब इनके पिता विशाखापत्तनम चले गए तब वे भी उनके साथ वहीं चले गए। तब C.V. Raman जी की आयु केवल चार वर्ष की थी और उन्होंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा Saint Aloysius Anglo Indian High School से की। C.V. Raman जी बचपन से ही पढ़ने लिखने में बहुत होशियार थे और कई प्रतिभाओं के धनी थे। उन्होंने मैट्रिक का एग्ज़ाम 11 साल की उम्र में ही पास कर लिया था और बारहवीं के साथ इंटरमीडिएट एग्ज़ाम 13 साल की कम उम्र में स्कॉलरशिप के साथ पास किया। 1902 में रमन ने प्रेसिडेंसी कॉलेज मद्रास में एडमिशन लिया, जहां उनके पिता गणित और भौतिकी के लेक्चरर थे। 1904 में रमन ने यूनिवर्सिटी ऑफ मद्रास से बीए किया, जहां उन्होंने प्रथम श्रेणी में इसे पास किया, जिसके लिए उन्हें गोल्ड मेडल मिला। 1907 में उन्होंने गणित सब्जेक्ट में सबसे ज़्यादा नंबर लेकर एमएससी कंप्लीट की। उस समय रमन वैज्ञानिक बनना चाहते थे, पर उचित सुविधा नहीं होने के कारण उन्होंने भारत सरकार की वित्त विभाग की परीक्षा पास की और असिस्टेंट अकाउंटेंट बन गए। एक दिन जब वह अपने काम से लौट रहे थे तब उन्होंने एक साइन बोर्ड देखा जिस पर लिखा था, वैज्ञानिक अध्ययन के लिए भारतीय परिषद। उसी समय वह परिषद पहुंच गए और प्रयोगशाला में प्रयोग करने की आज्ञा प्राप्त की। उसके बाद रमन का तबादला पहले रंगून और फिर नागपुर हुआ। तब उन्होंने अपने घर में ही प्रयोगशाला बना ली और वे वहां पर अपने अनेक प्रयोग करने लगे। इसके बाद 1911 में फिर उनका तबादला कलकत्ता हो गया, जहां उन्हें फिर से परिषद में प्रयोग करने का अवसर प्राप्त हुआ।
इसी बीच रमन ने ध्वनि के कंपन और उसके कार्य पर अनुसंधान किया। 1917 में कलकत्ता विश्वविद्यालय के भौतिक के प्राध्यापक पद के लिए रमन ने अपनी सरकारी नौकरी छोड़ दी। कलकत्ता विश्वविद्यालय में रमन ने वस्तुओं में प्रकाश के चलने का अध्ययन किया। 1921 में रमन को विश्वविद्यालयों के प्रतिनिधि के रूप में ऑक्सफोर्ड भेजा गया, जहां अन्य प्रतिनिधि विज्ञान की वस्तुओं को देखकर मनोरंजन कर रहे थे, तब रमन वहां के सेंट पॉल गिरजाघर की मिस्ट्री को समझने में लगे हुए थे। रमन ने कलकत्ता पहुंचकर वस्तुओं में प्रकाश के बिखरने का अध्ययन शुरू किया और लगभग सात साल बाद अपनी खोज पूरी की, जिसे रमन प्रभाव का नाम दिया गया। 1926 में प्रोफेसर रमन ने इंडियन जर्नल ऑफ फिजिक्स प्रकाशित किया, जिसके वो पहले एडिटर थे। अपने दूसरे पार्ट में उन्होंने प्रसिद्ध लेख अ न्यू रेडिएशन प्रकाशित किया। 28 फरवरी 1928 को रमन ने आईएसीएस के सहयोगियों का नेतृत्व करते हुए के एस कृष्णन के साथ प्रकाश के बिखरने पर अध्ययन किया। इसके लिए 1930 में रमन को भौतिकी के नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। वे विज्ञान में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले एशियाई थे। 1948 में रमन ने क्रिस्टल के स्पेक्ट्रोस्कोपिक प्रभाव का अध्ययन किया और 1948 में ही वो रिटायर हो गए। इसके एक साल बाद उन्होंने रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट की स्थापना बेंगलौर में की और वो वहाँ डायरेक्टर के पद पर स्थापित हुए। 1941 में उन्हें फ्रैंकलिन मेडल से सम्मानित किया गया। सन उन्नीस सौ बावन में उनके सामने राजनीतिक पार्टियों ने उपराष्ट्रपति बनने का प्रस्ताव रखा, जिसे उन्होंने मना कर दिया, क्योंकि वो राजनीति में न आकर के विज्ञान के क्षेत्र में और कार्य करना चाहते थे। सीवी रमन जी की शादी 6 मई 1907 को लोक सुंदरी अम्मल से हुई थी। इनके दो बेटे हैं, चंद्रशेखर और राधा कृष्णन। उन्नीस सौ चौपन में रमन को Bharat Ratna से सम्मानित किया गया था। उन्नीस सौ सत्तावन में शांति पुरस्कार से इन्हें सम्मानित किया गया है। अक्टूबर 1970 के अंत में रमन अपनी प्रयोगशाला में जब काम कर रहे थे तो वो अचानक बेहोश होकर गिर गए। उनके हार्ट का एक वॉल ब्लॉक हो गया था। उन्हें तुरंत अस्पताल ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने उन्हें चार दिन का समय दिया, लेकिन वह बच गए और उन्होंने अस्पताल में रहने से मना कर दिया। वे अपने अनुसंधान केंद्र के बगीचे और अपने फॉलोअर्स के बीच रहना चाहते थे। रमन ने मरने से दो दिन पहले अपने एक शिष्य से कहा था कि वह अकादमी की पत्रिकाओं की देखभाल करे, क्योंकि वह विज्ञान की गुणवत्ता के संवेदनशील संकेतक हैं। और 21 नवंबर 1970 को सीवी रमन जी की मृत्यु हो गई।
रमन प्रभाव की खोज के अवसर पर भारत हर साल 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाता है। सीवी रमन ने रमन प्रभाव का आविष्कार करके भारत को पूरी दुनिया में सम्मान दिलाया है। ये दुनिया हमेशा उनको सम्मान के साथ याद करेगी। आपको ये वीडियो कैसा लगा उसके लिए अपने व्यूज़ कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। यदि आप मेरी कोई भी वीडियो मिस नहीं करना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल का बटन दबाना ना भूलिएगा। और यदि आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं ऐसी ही और वीडियोज़ में। Thank you.